हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो आप लोग संस्कृत और इंग्लिश के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान थे कि आप सारा सब्जेक्ट तो पढ़ा रहे हैं लेकिन संस्कृत और इंग्लिश नहीं पढ़ा रहे हैं, तो हम लोग संस्कृत और इंग्लिश में कैसे पास करें। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप लोग बिना पढ़े संस्कृत और इंग्लिश कैसे पास करेंगे, ठीक है। तो देखिए, पहले तो मैं कुछ बात आपको क्लियर कर देती हूँ कि जो, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट, 50% स्टूडेंट तो ये नहीं समझ पाते कि संस्कृत का कहाँ से कहाँ तक बनाना है, हिंदी का कहाँ से कहाँ तक बनाना है, इंग्लिश का कहाँ से कहाँ तक बनाना है। उसके बाद जब एग्जाम दे के आ जाते फिर पता चलता है कि उल्टा बना के आ गए। फिर जब भेजते मेरे पास तब मैं देखती हूँ कि उन्होंने उल्टा बनाया। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती हूँ कि आपको हिंदी कहाँ से कहाँ तक बनाना होता है, संस्कृत कहाँ से कहाँ तक, इंग्लिश कहाँ से कहाँ तक। उसके बाद मैं बताऊंगी कि बिना पढ़े आप कैसे संस्कृत और इंग्लिश पास करेंगे, ठीक है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ लैंग्वेज वन। तो जैसा कि आप लोग हर कोई प्रायः लैंग्वेज वन में क्या करते हैं, हिंदी रखते हैं, ठीक है। लैंग्वेज वन में आप लोग सब कोई रखते हैं हिंदी। तो ये याद रखिए, हिंदी जो है आपको 91 से लेकर के 120 नंबर तक का बनाना है, ठीक है। और यही कारण है मैं जब भी हिंदी पढ़ाती हूँ तो मैं नंबर चेंज नहीं करती हूँ। मैं जब भी क्वेश्चन कराती हूँ तो 91 से 120 तक का कराती हूँ, ताकि अगर आपको ये भी ध्यान रहे तो आपको ये याद रहे कि आपको 91 से 120 तक जो है वो हिंदी बनाना है, लैंग्वेज वन बनाना है, चाहे जो भी आपने लैंग्वेज वन में रखा है, ठीक है। अब हम बात करेंगे लैंग्वेज टू की। तो लैंग्वेज टू में क्या होता है, लैंग्वेज टू में प्रायः आप या तो संस्कृत रख लेते हैं या फिर इंग्लिश रख लेते हैं। तो जो इंग्लिश रखते हैं उनको तो जो मेन क्वेश्चन पेपर मिलता है उसी के साथ इंग्लिश का भी क्वेश्चन मिलता है, और जो संस्कृत रखते हैं उनको अलग से एक क्वेश्चन पेपर मांग के लेना पड़ता है। तो लैंग्वेज टू में आपने चाहे इंग्लिश रखा है चाहे संस्कृत रखा है, आपको बनाना कितना से कितना है, 121 से 150। ये मैं टू के लिए बोल रही हूँ, लैंग्वेज टू। जो भी चीज आप लैंग्वेज टू में रखेंगे उसमें 121 से 150 नंबर तक का सॉल्व करेंगे, और जो भी चीज आप लैंग्वेज वन में रखेंगे उसमें आप इक्यानवे से 120 तक का सॉल्व करेंगे। ये तो आप लोग को क्लियर हो गया। अब देखिए, अब मैं आपको बताती हूँ कि संस्कृत और इंग्लिश का जो है क्वेश्चन कैसा होगा। पहले जो है आपको 121 से 135 तक का जो क्वेश्चन होता है, ये होता है आपका दो गद्यांश। संस्कृत में बोलिए गद्यांश, इंग्लिश में बोलिए पैसेज, तो दो पैसेज होगा, ठीक है। इस दो पैसेज का जो है क्वेश्चन, इस दो पैसेज का आंसर आपको पैसेज में ही दिया रहेगा, उसी से आंसर करना है। दो या तीन नंबर का क्वेश्चन जो है ग्रामर, बिल्कुल बेसिक ग्रामर होता है जो आप कभी भी पढ़े हैं, उससे ज़्यादा भारी ग्रामर इसमें नहीं आता है। अब मेन जो मैं आज बात करने जा रही हूँ वो करने जा रही हूँ 136 से लेकर के 150, ये जो 15 क्वेश्चन होता है आपका, ये 15 क्वेश्चन होता है आपका इंग्लिश पैडागोजी या फिर संस्कृत पैडागोजी, जो भी कह लीजिए। अगर आपका इंग्लिश है तो आप इसको इंग्लिश पैडागोजी कहेंगे, अगर संस्कृत है तो संस्कृत पैडागोजी कहेंगे। तो ये 15 क्वेश्चन मैं आज बताने वाली हूँ कि बिना पढ़े आप कैसे इसको अच्छे से नंबर ला सकते हैं। देखिए मैं आपको बताती हूँ इसके लिए आपको क्या करना है। तो मैं आपको इस बार का आया हुआ क्वेश्चन दिखाऊंगी, और ये जो है ना मैं इस बार का आया हुआ दिखा रही हूँ, पेपर वन दिखा रही हूँ, पेपर टू में भी सेम ऐसा होता है। और क्या कहता है पेपर वन, पेपर टू या इसके पहले जितना भी एग्जाम हुआ है, जैसे जनवरी इक्कीस या जुलाई उन्नीस, जो भी ऑफलाइन एग्जाम हुआ है, ये फैसिलिटी आपको ऑफलाइन एग्जाम में ही मिलेगा। क्यों? इसलिए क्योंकि ऑनलाइन में जो है, मैंने ऑनलाइन दिया था तब, ऑफलाइन मैंने नहीं दिया है कभी। तो ऑनलाइन में क्या था, आपके पास एक ही दिखता था, या तो इंग्लिश दिखता था या हिंदी, आपने जो चूज किया है एडमिट कार्ड में। अब ऑफलाइन में आपको क्या सुविधा है, क्वेश्चन तो आपको वो बनाना है जो आपने भरा है, लेकिन आपके पास क्वेश्चन पूरा देगा, सारा का सारा क्वेश्चन आपको हिंदी इंग्लिश का दे देगा। तो आपके पास जो क्वेश्चन रहेगा वो आपको, अगर आप लैंग्वेज टू में इंग्लिश रखें तो आप बनाएंगे 136 से 150 तक का पेडागोजी। ऐसे तो आपको 121 से 150 बनाना है, लेकिन मैं पेडागोजी की बात कर रही हूँ। तो ये जो आपका 136 नंबर का इंग्लिश होता है ना, सेम वही चीज आपको हिंदी में भी क्वेश्चन होता है। ये देखिए, ये है आपका पहला question. Assessment tools and processes at the foundation stage should be designed in a way that, तो सेम उसी क्वेश्चन सेट में, उसी में जो आपके पास दिया गया है उसी में आप 136 नंबर हिंदी में जाएंगे, ठीक है। और हिंदी में सेम उसी का हिंदी दिया रहता है। बुनियादी चरण में आकलन के उपकरण और प्रक्रियाओं की अभि अभिकल्पना इस तरह होनी चाहिए, ठीक है। अब आप इसका ऑप्शन देखिए, जिस तरह से ऑप्शन दिया हुआ है इंग्लिश में भी उसी तरह से ऑप्शन दिया हुआ है। और अगर आप संस्कृत रखे हैं लैंग्वेज टू में तो ये देखिए आप संस्कृत में जाएँगे और संस्कृत का जो 136 नंबर क्वेश्चन है ये क्या है, प्रारंभिक अवस्थायाम आकलनस्य उपकरणाम प्रक्रियानाम अभिकल्पना च इत्थं प्रकारेण भवेत्। तो इसका मीनिंग वही है जो आपको इंग्लिश और हिंदी में है। तो आप इंग्लिश रखे हैं या संस्कृत रखे हैं, आपको बनाना है पेडागोजी 136 से 50 और आप उसको समझने के लिए कैसे पढ़ेंगे, पढ़ेंगे उसका हिंदी, और उसका हिंदी आपको यहीं पर मिल जाएगा। और ये आप 136 से 150 तक देखिए, सेम वही रहता है, ठीक है। आपको मैं एक और दिखाती हूँ, ये 137 नंबर देखिए, बच्चों का संज्ञानात्मक विकास और भाषा, ये आपको हिंदी में दिया हुआ है। अब आप इसका इंग्लिश में देखिए, ठीक है, इसी क्वेश्चन सेट में मिलेगा, इसके लिए आपको अलग से कुछ लेने का जरूरत नहीं है। संस्कृत वाले को अलग से मिलता है, ठीक है, हिंदी वाले को उसी में मिलता है, इंग्लिश हिंदी वाले को। ये एक एक्स्ट्रा डॉट पड़ गया इसलिए नहीं ले रहा है, मैं इसका इंग्लिश में जाके ही दिखा देती हूँ। जब आप इंग्लिश के 137 में जाएँगे ना तो आपको सेम वही क्वेश्चन दिखेगा, ठीक है। ये देखिए इंग्लिश के 137 में देखिए, है ना, children's cognitive development and language, same वही क्वेश्चन है और सेम वही आपको हिंदी में मिलेगा। सेम वही क्वेश्चन इंग्लिश में है और सेम वही क्वेश्चन आपको हिंदी में मिलेगा, बच्चों का संज्ञानात्मक विकास और भाषा, और सेम वही 137 नंबर आपको संस्कृत में मिलेगा, देख लीजिए, है ना, संस्कृत में भी सेम वही क्वेश्चन। तो कहने का मतलब ये है कि 136 नंबर से 150 नंबर तक जो क्वेश्चन होता है वो बिल्कुल सेम टू सेम होता है। तो चाहे आप संस्कृत रखे हैं या इंग्लिश रखे हैं, आप उसको समझने के लिए क्या करेंगे, जाके हिंदी में पढ़ेंगे, क्योंकि हिंदी का तो आपके पास ऑलरेडी रहेगा ही, तो हिंदी में आप उसको अच्छे से पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, उसके बाद आप आसानी से बना लेंगे बिना संस्कृत पेडागोजी और बिना इंग्लिश पेडागोजी पढ़े। अब आप कहिएगा कि हम हिंदी पेडागोजी कैसे पढ़ेंगे, तो हिंदी पेडागोजी के लिए आपको कुछ नहीं सोचना है। हिंदी पेडागोजी जो है सारा का सारा आपको यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में पढ़ाया हुआ है सारा। तो अगर आप पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं तो पेपर वन का पूरा पढ़ाया हुआ है। अगर आप पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं तो पेपर वन और पेपर टू दोनों का बिल्कुल सेम सिलेबस होता है, लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा जो होता है पेपर टू का वो थोड़ा सा ऊपर लेवल का होता है, इसलिए आप पहले पेपर वन का सारा वीडियो देखेंगे, उसके बाद फिर पेपर टू का सारा वीडियो देखेंगे और उसके बाद आप इसका प्रैक्टिस करेंगे। सिर्फ 99 में आपको PYQ मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए। तो आप चाहे तो पहले पेपर वन का सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद पेपर टू का करें। तो आप एक बार करके देखिए, एक बार क्वेश्चन सेट उठाइए, आपके पास ऑफलाइन पेपर अगर है जनवरी इक्कीस का तो एक बार मैच करके देखिए, इसके पहले अगस्त में एग्जाम हुआ है उसको मैच करके देखिए। उसके बाद फिर अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिए। ठीक है, चलिए bye, all the best. Hello friends.